Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. और जल्द ही हम ये चैप्टर के ख़त्म होने के पॉइंट में आ रहे हैं। I know chapter बहुत बड़ा है, लेकिन एक बात बताओ, मैंने कितने प्यार से हर एक टॉपिक को आपको कराया है। अगर आपको अभी भी चैप्टर बहुत बोरिंग लग रहा है तो ये बहुत बुरी बात है। आपको मैंने हर एक टॉपिक पकड़ के पढ़ाया है जो कि शायद आपके स्कूल के टीचर्स भी ना पढ़ाएं। बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बोल दी हूँ, लेकिन सैड बातें नहीं करते, थोड़ा एनर्जेटिक बातें करते हैं। सो लेट अस रोल। हम वो पार्ट डिस्कस करने वाले हैं आज और कल के वीडियो में भी, जहां पे हम आठ मार्क्स का जो क्वेश्चन आता है और आने का चांसेस ज़्यादा होता है और एमसीक्यूज भी आते हैं, वो पार्ट हम बड़े प्यार से डिस्कस करेंगे। उस पार्ट के पहले हम डिस्कस करने वाले हैं RabindranathTagore जी के बारे में, जिनको बंगाली में प्यार से रविंद्रनाथ ठाकुर भी कहते हैं। I know कि आप बोलोगे इनके बारे में क्या ही बता रही हो, लेकिन I think हर एक इंट्रोडक्टरी पार्ट में मुझे कुछ तो बताना चाहिए, थोड़ा सा एक हिस्ट्री से रिलेट करते हुए, इनके जीवन से रिलेट करते हुए, इनके लाइफ से रिलेट करते हुए। RabindranathTagore जी जो थे, इनका जन्म हुआ था सेवेंथ मई 1861 में। इनके ग्रैंडफादर का नाम पता है क्या है? इनके ग्रैंडफादर का नाम था द्वारकानाथ टैगोर। द्वारकानाथ टैगोर। अब मैं पहले ही बता दूं, द्वारकानाथ टैगोर जी जो थी, थे ये एक मर्चेंट थे। मर्चेंट क्या होता है? बिजनेसमैन। अंग्रेजों के साथ, ब्रिटिशर्स के साथ ये पार्टनर में बिजनेस किया करते थे। तो आप पहले ही अंदाजा लगा सकते हो कि इनके पास पैसे की तो कमी नहीं थी। अगेन इनके पापा जो थे उनका नाम था देवेंद्रनाथ टैगोर। इनके बारे में हम चैप्टर टू रिफॉर्म्स वाले चैप्टर में डिस्कस करेंगे। हालांकि ये जो थे ये ब्राह्मोइज्म के बारे में आप पढ़ोगे जब तो आपको पता चलेगा उसके लीडर थे। ब्राह्मोइज्म एक रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट था, उसके ये लीडर थे। और इनके RabindranathTagore जी के जो भाई थे ना, वो गवर्नमेंट जॉब्स किया करते थे। तो दादाजी जो थे वो भी गवर्नमेंट के साथ बिजनेस किया कर रहे हैं। देवेंद्रनाथ टैगोर जी यानी इनके पिताजी जो थे ये भी लीडर रहे हैं ब्राह्मोइज्म के। और इनके जितने भी भाई थे वो भी काफ़ी अच्छे पोस्ट पर, अच्छे पोस्ट पर गवर्नमेंट की नौकरी किया करते थे। तो पैसे की कभी दिक्कत रविंद्रनाथ जी को फेस नहीं करनी पड़ी, क्योंकि ये बहुत ही अमीर घराने में पैदा हुए थे उस टाइम के, तो पैसे की दिक्कत तो नहीं थी। तो पढ़ाई लिखाई बहुत बेशुमार तरीके से किया, लेकिन उन्होंने अपने स्कूल लाइफ में काफ़ी ऐसी चीज़ें फेस करी जो उनके मन में इस बात का महसूस दिला रही थी कि यार ये जो एजुकेशन सिस्टम है ना कॉलोनियल रूल के अंदर, ब्रिटिश रूल के अंदर ये जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है इसमें बहुत सारी खामियां हैं। तो उन्होंने बोला कि ये जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है ब्रिटिश रूल के अंदर, इसमें काफ़ी कमियां हैं, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, बट बिफोर दैट कुछ और पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। आप सब जानते हो RABINDRANATHTAGORE पहले नॉन यूरोपियन थे, या सिंपल भाषा में एशियन बोल लो, ये पहले नॉन यूरोपियन थे जिनको नोबेल प्राइज़ मिला था लिटरेचर के लिए। और कब मिला था? 1913 में। Yes, he was the first person, first non European person to get a Nobel Prize for literature in 1913। So very important. और आपको पता है इनका एक गाना था जन गण मन, जो हमारा इंडिया का नेशनल एंथम है। और जब हम मूवमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे, आप एक और गाने के बारे में सुनोगे, आमार सोनार बांग्ला। ये आमार सोनार बांग्ला भी मैंने पिछले ही क्लास में नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन में आपको स्वदेशी मूवमेंट के बारे में बताया था। जब बंगाल बटा था तब तब क्या हुआ था, काफ़ी लोग सहम गए थे, दुखी हो गए थे। उस दुख के दौरान ही RABINDRANATHTAGORE ने ये गाना लिखा था आमार सोनार बांग्ला, और ये आमार सोनार बांग्ला आज बांग्लादेश का नेशनल एंथम है। यानी इंडिया का नेशनल एंथम भी RABINDRANATHTAGORE जी द्वारा ही लिखा है, उनका सॉन्ग था। और बांग्लादेश का नेशनल एंथम भी RABINDRANATHTAGORE जी का ही सॉन्ग है। ठीक है, तो ये सारी बातें को भी आपको बैकग्राउंड में लेते चलना है कि यार RABINDRANATHTAGORE एक अमीर घराने के ही बच्चे थे, ऐसे कोई गरीब वरीब नहीं थे ये, लेकिन फिर भी उन्होंने कितना हेल्प किया हमारे एजुकेशन सिस्टम को सुधारने में। और इतने कारगर इंसान थे, इतने टैलेंटेड इंसान थे, ये म्यूज़िक कंपोज़र रहे, पोएट रहे, ये पेंटर रहे, स्टोरी, अ, राइटिंग करते थे, ये पोएम्स लिखते थे, यानी इनके पास टैलेंट भरपूर था। लेकिन ऐसा नहीं था कि अपने पास सारी सुविधाएं तो ये दूसरे के हित में नहीं सोचते थे, बहुत हित में सोचते थे। और इनके बारे में जितना ही कहा जाए उतना ही कम है। हम लोग पढ़ने वाले हैं कि आखिर RABINDRANATHTAGORE जी ने क्या-क्या क्रिटिसिज्म्स दी COLONIAL EDUCATION SYSTEM के बारे में। मैं आपको पहले ही एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि जो हमारा COLONIAL EDUCATION SYSTEM था बच्चों, वो बिल्कुल भी सही नहीं था। खास करके अभी भी जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है वो कौन सा सही है, लेकिन मैं अपना कोई टिप्पणी या ओपिनियन नहीं देने वाली हूँ क्योंकि कंट्रोवर्सी छिड़ जाता है, पता नहीं क्यों। अभी तो मैं बहुत छोटी यूट्यूबर हूँ, पता नहीं बड़े ही बनूंगी तो इसी बात को उठा लेंगे वो लोग, व्हाटएवर। ज़रा बात को ज़रा ध्यान से समझो।
पहली बात, उन्होंने क्या-क्या बातें कही है, ये आपको क्वेश्चन आता है। What, how did Rabindranath Tagore criticise the colonial education system? ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आपको आते हैं, तो ज़रा ध्यान से समझो। मैंने यहाँ पे जस्ट लिखा है ताकि मैं कोई पॉइंट ना भूल जाऊँ, इसलिए पॉइंट में आप अपने हिसाब से मैंने कुछ भी लिख दिया है जिससे मैं कोई पॉइंट ना भूलूँ आपको समझाते वक्त। सबसे पहले उन्होंने डिस्क्राइब करा कि COLONIAL EDUCATION SYSTEM ना एक जेल है। जो हम स्कूल में पढ़ रहे हैं, उनका ओपिनियन का बात करूँ, यहाँ मेरा ओपिनियन नहीं है। हम जो स्कूल में पढ़ रहे हैं वो स्कूल नहीं जेल है। उस जेल में बच्चा जाता है, पढ़ता है और वो अपना एबिलिटी खो देता है। देखो, मैं आप, आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। अगर आप एक मछली को बोलोगे कि पेड़ पे चढ़, तो क्या वो पेड़ पे चढ़ पाएगी? वो काम मछली क्यों नहीं चढ़ पाएगी? अगर आप एक मछली को बोलोगे पेड़ पे चढ़, तो वो पेड़ पे नहीं चढ़ पाएगी। क्यों? क्योंकि वो बनी ही नहीं है पेड़ के लिए। उसका स्पेशलिटी क्या है? पानी में तैरना। पेड़ पे चढ़ाना है बंदर को चढ़ाओ, क्योंकि वो उसमें माहिर है। इसी प्रकार से जब एक स्टूडेंट स्कूल में जाता है तो वो जेल में बंद हो जाता है, क्योंकि उसका जो खासियत है, उसका जो थॉट प्रोसेस है, वो खत्म हो जाता है। ये RABINDRANATHTAGORE जी का ओपिनियन है, उनका क्रिटिसिज्म है कि COLONIAL EDUCATION SYSTEM बस एक जेल की तरह है जहाँ बच्चा जाता है, पढ़ता है और अपना ही जो उसका नेचुरल थॉट है, जो उसका नेचुरल एबिलिटी है, वो उसको खो बैठता है। सेकेंड बात, उन्होंने कहा कि ये जो स्कूल्स है ना, ये कुछ भी नहीं है, ये एक रोबोट प्रोड्यूसिंग फैक्ट्रीज हैं। मतलब रोबोट करते क्या है, रटा रटाया सॉफ्टवेयर डाल दो, बस उसी तरीके से काम करेंगे, खुद का पास कुछ भी नॉलेज नहीं है। उसी तरीके से ये जो कॉलोनियल सिस्टम के अंदर हमारे स्कूल होते हैं, ये रटा रटाया नॉलेज हमारे अंदर डालते हैं और बस हम वही पढ़ लिख के आगे बढ़ जाते हैं। लेकिन आपको सच बताऊं, स्कूल में जो चीज़ें हम पढ़ते हैं अपने लाइफ में हम उसका शायद मुश्किल से 2 या 5% इस्तेमाल करते होंगे। सही बात है, स्कूल में हमें असली चीज़ें जो ज़रूरत है ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए वो नहीं सिखाया जाता। स्कूल में सिखाया जाता है कि कैसे तुम जॉब करने लायक बन जाओ। अरे क्या पता है कि इंसान जॉब नहीं करना चाहता है, जैसे मैं, मैं जॉब नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन स्कूल में पढ़ाया ही जाता है इसलिए क्योंकि जॉब करने को बना दिया जाए। तो रोबोट प्रोड्यूसिंग फैक्ट्रीज हैं स्कूल। ये बात RABINDRANATHTAGORE कह रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपको जिस तरीके से फैक्ट्री में रोबोट बनाए जाते हैं, क्या किया जाता है, रोबोट के अंदर मेमोरी चिप डाल, डाल दिया और रोबोट उसी तरीके से काम करता है। उसी तरीके से स्टूडेंट के अंदर बस मेमोरी फिट कर दिया, जो भी चीज़ है फलाना ढिमकाना पढ़ा दिया और बस वो निकल गया। क्या वो प्रैक्टिकली अपने लाइफ में अप्लाई कर पाता है? अगर अप्लाई नहीं कर पाता तो आपने क्या किया है आखिर? तो ये सेकंड क्रिटिसिज्म है उनका। थर्ड क्रिटिसिज्म, टीचिंग्स जो की जा रही हैं वो एम्प्लॉइज को प्रोड्यूस करने के लिए की जा रही हैं। मतलब कॉलोनियल एजुकेशन सिस्टम का एक बहुत ही कड़वा सच उन्होंने यहाँ बोल दिया। कॉलोनियल रूल के अंदर, ब्रिटिश रूल के अंदर जो स्कूल्स कॉलेजेस थे, वहाँ जो भी पढ़ाई लिखाई हो रही है, जो भी बुक्स है ना, बुक्स में जो भी बातें लिखी हैं, वो पढ़ के एक इंडियन किस काबिलियत तक पहुंचेगा आपको पता है? बस एक जॉब करने लायक, ताकि ब्रिटिशर्स अपने काम में उसे लगा सके। ऐसा ही नॉलेज वो शेयर कर रहा था। मतलब मैं आपको ऐसा ही चीज पढ़ा रही हूं ताकि आप वो पढ़ के मेरे फायदे में आ जाओ, मतलब मैं आपका फायदा उठा सकूं आपके उस चीज को पढ़ लेने से। यानी कि मैंने आपको बोल दिया ये पढ़ो, आप पढ़ लिए, आप उसमें मार्क्स ले आए, फिर आप जब आगे बढ़ोगे तो मैं आपका ही नॉलेज को यूज करूंगी अपने बेनिफिट के लिए। ऐसा था कॉलोनियल एजुकेशन सिस्टम। पढ़ा लिखा रहा था स्टूडेंट्स को ताकि पढ़ लिख के वो एक दिन उनके एम्प्लॉय बन जाए, नौकर बन जाए, इसलिए पढ़ा लिखा रहा था। ये बहुत कड़वा सच उन्होंने बोला। चौथा बात, इंग्लिश मीडियम। जो भी नॉलेज बांटा जा रहा था, आपको सबको पता होना चाहिए, और ये भी हम डिस्कस करेंगे, एक टॉपिक भी है इसमें। जो भी नॉलेज बट रहा था वो सब इंग्लिश लैंग्वेज के माध्यम में बट रहा था, लेकिन हम इंडियंस का मदर टंग इंग्लिश नहीं है। अगर मैं आपको मातृभाषा में, अभी अगर मैं आपको इंग्लिश में समझाऊं ना, तो आपको उतना मज़ा नहीं आएगा, उतना जोश नहीं आएगा। आपके लिए क्या होगा, लाइफलेस वोकैबुलरी। उन्होंने यही डिस्क्राइब किया है, लाइफलेस वोकैबुलरी, यानी बस जो तो पढ़े जा रहे हैं पढ़ने के लिए, रटने के लिए, समझ में कुछ नहीं आ रहा, बस चेहरा देख रहे हैं, बस आंख से आंख मिला रहे हैं, लेकिन अंदर कुछ और ही चल रहा है, क्योंकि अंदर समझ में ही नहीं आ रहा। तो जब इंग्लिश में आप उन लोगों को समझाओगे जिनका मातृभाषा ही इंग्लिश नहीं है, तो वो कैसे समझेंगे, कैसे टॉपिक के साथ टच बनाएंगे? ये RabindranathTagore जी कहते हैं, जो कि सही बात है। उनके हिसाब से हर स्टूडेंट को उसके मदर टंग में एक्सप्लेन करना चाहिए। हमारा मकसद ये नहीं कि इंग्लिश बस बढ़ चढ़ के हम दिखाएं कि इंग्लिश में पढ़ाई हो रहा है। हमारा मकसद होना चाहिए कि हम हर बच्चे तक नॉलेज पहुंचाएं, चाहे हमें उस नॉलेज को उसके खुद के भाषा में ही क्यों ना पहुंचाना पड़े। बहुत सही बात कही उन्होंने। तो लास्ट पॉइंट हमारा है कि RabindranathTagore को बिल्कुल भी पसंद नहीं था चार दीवारों के अंदर पढ़ना। आज हम स्कूल जाते हैं तो चार दीवारों के अंदर हमारा कमरा होता है, कॉलेज में भी वही है। RabindranathTagore जी चाहते थे कि जैसे वैदिक पीरियड में क्या होता था, एक पेड़ के नीचे गुरुकुल होता था, पेड़ के नीचे बच्चे प्यार से पढ़ रहे हैं, टीचर वहां पढ़ा रही है नेचर में एकदम प्यार से, एप्पल के बारे में पढ़ा रहे हैं तो लिटरली पेड़ से एप्पल तोड़ के दिखा के पढ़ा रहे, मजा आएगा, इंथुसियाज्म होगा, है कि नहीं? इंथुसियाज्म यानी बहुत उत्सुकता होगा। तो क्या मकसद था उनका? उनका मकसद ही यही था कि यार ये सही नहीं है कि हम चार दीवारों में पढ़े, इससे अच्छा है कि हम नेचर में पढ़ें।
तो उन्हें ये सब जो COLONIAL EDUCATION था ना, इन्हें कभी पसंद में ही नहीं आया। He never liked it. So what are the things that he mentioned? He said that first of all, colonial जो एजुकेशन सिस्टम है वो एक जेल की तरह है जहाँ बच्चा जाता है और खुद का माइंड लूज कर लेता है, खुद का थॉट प्रोसेस, खुद का उसका थिंकिंग प्रोसेस चला जाता है। सेकंड, जो COLONIAL EDUCATION सिस्टम है वो रोबोट प्रोड्यूसिंग फैक्ट्री है। रोबोट प्रोड्यूसिंग फैक्ट्री यानी चिप घुसाया, काम हो गया। यहाँ पे बस नॉलेज रटा रटाया डाला, बच्चा उसी तरीके से निकला, उसका कोई भी वो प्रैक्टिकली अपने लाइफ में उस नॉलेज को नहीं अप्लाई कर पा रहा। आज भी ऐसा होता है अनफॉर्चुनेटली। टीचिंग्स, उन्होंने बोला कि ज़्यादातर COLONIAL EDUCATION सिस्टम में वैसा ही पढ़ाई हो रहा था ताकि जो बच्चे हैं वो आगे पढ़ लिख के ब्रिटिशर्स के नौकर बन जाए, है ना। पढ़े लिखे नौकर होंगे तो अच्छा है, ग्रोथ होगा। और फिर इंग्लिश के माध्यम से पढ़ाया जा रहा था, इंग्लिश लैंग्वेज के थ्रू पढ़ाया जा रहा था, जो कि बिल्कुल भी, अ, बोल सकते हैं हमारे खुद के, अ, बोल सकते हैं कोर को, दिल को टच नहीं कर रहा था। अभी मैं आपको हिंदी में समझा रही हूँ, कितना मज़ा आ रहा है, लेकिन अगर मैं इंग्लिश में बोलती तो, तो उतना मज़ा नहीं आता, राइट। देन फिफ्थ पॉइंट, चार वॉल के अंदर जो पढ़ाई होती है उनको कभी पसंद नहीं आई। वो चाहते थे कि नेचर में खुले मैदान में हम पढ़े, जैसे कि गुरुकुल जब था हुआ करता था वैदिक पीरियड में, तब पढ़ाया जाता था। तो ये सारे इनके क्रिटिसिज्म्स हैं और ये हमारा आज का वीडियो रहेगा। कल के वीडियो में हम विश्व भारती, फिर उनके, अ, जो स्कूल्स हैं उन्होंने जो खोले उनके बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ से भी क्वेश्चन आता है। लेकिन मैं आपको एक बात फिर से बोलना चाहती हूँ, अगर आपको नोट्स चाहिए, क्योंकि ऑफकोर्स ये नोट नहीं है, ये बस मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ लिखा है, लेकिन अगर आपको नोट्स चाहिए जो कि बहुत ही बेहतरीन होगा, आई कैन गारंटी दैट, तो आप प्लीज़ मेरे Instagram हैंडल पे जाओ, मुझे डीएम करो कि हैशटैग इतिहास के बारे में जानते हैं, और मैं आपको नोट्स शेयर कर दूंगी, है कि नहीं। आप बस इतना सा एफर्ट करोगे तो क्या हो जाएगा, कुछ भी नहीं होने वाला। आप मेरा हेल्प करोगे, मैं आपका हेल्प करूंगी। सो, अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं और आप देख रहे हो वीडियो, तो आप इसको शेयर किया करो। क्यों? क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुँचूँ, मैं उनका मदद करूँ, उनको भी लगे कि यार स्कूल में भले ही पढ़ाई हो ना हो, हम यूट्यूब है तो हम कुछ भी कर सकते हैं। ऐसा थिंकिंग उनमें डालना है। मैं हर सब्जेक्ट के लिए वीडियो लेके आ रही हूँ। मैं ज्योग्राफी का इंडिया चैप्टर के साथ भी आ रही हूँ, काफ़ी टफ लगता है लेकिन मैं पढ़ाऊँगी तो नहीं लगने वाला है। Okay, so take care, stay safe and keep wearing mask.